नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Subhankar Pal. स्वागत है आप सभी का Subhankar Pal यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज आप लोगों के सामने में एक बहुत ही अच्छा east facing house plan लेकर आया हूं, जी प्लस वन का, मतलब कि सिंगल स्टोरी house plan. आपको उम्मीद करता हूँ ये प्लान बहुत अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले देखते हैं, इसका प्लिंथ एरिया है 1413.75 जो आप नीचे में देख सकते हैं। और इस घर को बनाने के लिए आपको 32.6 बाय 43.6 फीट का जगह जरूरत होगा, जो आपको यहाँ पर दिख रहा है। आप इसका लेंथ ब्रेथ देख सकते हैं। तो चलिए इस house plan को देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर मेन एंट्री है जहाँ पर रोड है और उसके बाद आपको एक बरामदा मिल जाएगा जिसका विड्थ 6 फीट आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको एक 3.6 फीट का एक पैसेज मिल जाएगा। उसके बाद लेफ्ट साइड में एक स्टोरेज मिल जाएगा और राइट साइड में आपको बेडरूम एक मिल जाएगा जो काफ़ी बड़ा बेडरूम है, स्टैंडर्ड साइज बेडरूम है, 12 फीट बाय 14 फीट का। नेक्स्ट आपको यहाँ से पैसेज से एंट्री करके आप, अ, डाइनिंग कम ड्राइंग रूम पे जा सकते हैं। उसके बाद देखिए बिल्कुल राइट साइड में आपको स्टेयर मिल जाएगा जिसका विड्थ 7 फीट है। ओके, उसके बाद स्टेयर का बाजू में आपको टॉयलेट मिल जाएगा जिसका विड्थ है 6 फीट और लेंथ है 7.6 फीट। ओके, नेक्स्ट आपको फिर से एक बेडरूम मिल जाएगा टॉयलेट का बगल में। आप चाहे तो इस टॉयलेट को अटैच टॉयलेट का तौर से भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्लाइंट का रिक्वायरमेंट ऐसा नहीं था, उनको अटैच बाथरूम नहीं चाहिए था, तो इसीलिए मैं अलग से इसका ओपनिंग कर दिया हूँ। आप चाहे तो इस टॉयलेट को बेडरूम के साथ अटैच कर सकते हैं। इस बेडरूम का भी साइज़ है 12 फीट बाई 14 फीट। नेक्स्ट आपको मिडिल में एक टॉयलेट मिल जाएगा जिसका विड्थ है 6 फीट और लेंथ है 8 फीट का। आप चाहे तो यहाँ पर देख सकते हैं जो डोर है इसका बगल में कुछ जगह मैं छोड़ दिया हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर बेसिन वगैरह रख सकते हैं, चाहे तो वॉशिंग मशीन वगैरह भी रख सकते हैं। उसके बाद फिर बिल्कुल लेफ्ट साइड में आपको फिर एक बेडरूम मिल जाएगा जिसका एरिया है 12 फीट बाई 14 फीट का। नेक्स्ट आपको यहाँ पर देखिए बहुत बड़ा एक dining and cum drawing room मिल जाएगा जिसका लेंथ हो गया 19 फीट और विड्थ हो गया 15 फीट। और उसके साथ अटैच आपको किचन मिल जाएगा। लेंथ आप देख सकते हैं 8 फीट है और विड्थ है 5 फीट 7 इंच। और यहाँ पर जो मैं विंडो एंड डोर प्रोवाइड किया हूँ आप उसका शेड्यूल में देख सकते हैं। डब्लू है, डब्लू जो विंडो में यूज़ किया हूँ इसका लेंथ है 4 फीट और हाइट है फाइव फीट, डब्ल्यू वन का थ्री फीट है और हाइट है फाइव फीट का। और वी मीन्स वेंटिलेशन के लिए जो टॉयलेट में मैं यूज़ किया हूँ उसके लिए भी टू फीट एंड डेढ़ फीट का ओपनिंग में रखा हूँ। उसके बाद आप डोर देख सकते हैं डी, इसका इसका साइज है थ्री फीट बाय सेवन फीट है, थ्री फीट है विथ और सेवन फीट है हाइट। और डी वन जो मैं मेन एंट्री के लिए यूज़ किया हूँ, आप देख सकते हैं डी वन ये थोड़ा मैं बड़ा रखा हूँ, इसका विथ रखा हूँ मैं फोर फीट और हाइट रखा हूँ मैं सेवन फीट। तो ये हो गया दोस्तों बेसिक फ्लोर प्लान। इसका अगर आप फ्रंट डिज़ाइन करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा एक फ्रंट डिज़ाइन आप कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा ये घर। अगर आपको इस तरह का प्लान बनाना है तो मेरा मोबाइल नंबर मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया हूँ, यहाँ पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं और इस तरह का प्लान बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर स्टॉप करते हैं, मिलते हैं अगला एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।